तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर आ, तुम देखोगे यहाँ in AC circuit with phase voltage V and current I the power dissipated. देखो एसी circuit है तो एवरेज पावर I hope कि आप पढ़े होगे, या true power I R M S V R M S और कॉस फाई के बराबर होता है। I R M S को अगर मैं यहाँ आई से डिनोट कर देता हूँ, वी को भी, तभी भी यहाँ कॉस फाई के इक्वल होता है। मतलब ये ऑप्शन सही नहीं होता, ये तो मैक्सिमम पावर होगा जब फाई की वैल्यू ज़ीरो होगी, वन होगी। तो depend upon the phase angle, B option सही है, ये भी सही नहीं है, ये भी सही नहीं है, फाई पे डिपेंड कर रहा है, तो this is the average power, ठीक ना।